हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ और सेहतमंद होंगे और रख रहे होंगे अपना ढेर सारा ख्याल। TBT में आपका एक बार फिर से स्वागत है और हम उम्मीद करते हैं कि हम आज का जो वीडियो लाए हैं वो आप सबको बहुत पसंद आएगा। जब हम डेली सुबह में उठकर अपना खाना बनाते हैं, अपने हस्बैंड के लिए खाना बनाते हैं, तो हमारे मन में ये विचार आया कि क्यों ना ये चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करें कि किस तरह से हम अपना लंच प्रिपेयर करते हैं और किस तरह से अपने हस्बैंड का टिफ़िन देते हैं, क्योंकि हमारा जो हमारी जो जॉब है वो नून शिफ्ट की है, तो हम लंच लेकर नहीं जाते हैं, हम खाना खाकर जाते हैं। तो अपने हस्बैंड का टिफ़िन हम किस तरह से तैयार करते हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करें। तो आप में से जितने लोग भी हमें देख रहे हैं, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, वर्किंग हो, वर्किंग लेडी हो या हाउस वाइफ हो, हस्बैंड हो या वाइफ हो, कोई भी हो, क्योंकि खाना बनाना सिर्फ औरतों का ही अधिकार नहीं है, ये तो जीवन का ऐसा हुनर है जो सबको आना चाहिए। तो इसलिए सारे लोग जो देख रहे हैं हमें, उन सबके लिए ये वीडियो बहुत यूज़फुल है और इसे पूरा देखिएगा। और ये वीडियो जो है सिक्स डे का पूरा आइडिया आपको एक देगा कि किस तरह से आप अपना लंच बना सकते हैं कम समय में। और ये सिर्फ एक आइडिया है, ऐसा नहीं हम कह रहे हैं कि आप सिर्फ यही चीज़ें बनाइए या जो सब्ज़ी हम बना रहे हैं वही आप बनाइए। अपनी पसंद के अनुसार आप उसमें बदलाव कर सकते हैं, आ, उसमें चेंज कर सकते हैं जिस तरह से आप चाहें, जो चीज़ें आपको पसंद हो और जैसा आप खा सकते हैं और टाइम के हिसाब से, क्योंकि सुबह में आपके पास टाइम भी होना चाहिए बनाने के लिए। जनरली हमारे घरों में जो है हम औरतें ही खाना बनाती हैं, तो हम सबके लिए ये वीडियो बहुत अच्छा है। तो वीडियो को लाइक करिए, देखने से पहले लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में फिर आप लोग भूल जाएंगे। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। मंडे से लेकर सैटरडे तक का हमारा लंच किस तरह से हम बनाते हैं, किस तरह से प्रिपेयर करते हैं, आपको दिखाते हैं। तो चलिए वीडियो देखते हैं।
तो यहाँ हम मंडे का टिफ़िन बनाना शुरू कर रहे हैं और मंडे का जो दिन होता है वो छुट्टी के बाद आता है, यानी संडे को अक्सर हम कुछ स्पेशल खाते हैं घर में या फिर बाहर का बना हुआ खाते हैं। तो मंडे का जो लंच रखा है हमने, मंडे का जो टिफ़िन रखा है वो थोड़ा सिंपल रखा है। और यहाँ पर हमने एक लोहे की कढ़ाई रखी है और यहाँ हम पालक की सब्ज़ी बनाने वाले हैं। तो ऑयल गरम हो गया है तो उसमें मेथी, जीरा और राई का तड़का डाल देंगे।
पालक की एक बहुत ही सिंपल सी सब्ज़ी लेकिन टेस्टी बन रही है। तो यहाँ हम पालक की सब्ज़ी बना रहे हैं, लेकिन आप लोग चाहें तो कोई भी सब्ज़ी, आप अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी बना सकते हैं। पालक की सब्ज़ी बनाने के लिए थोड़ी सी तैयारी पहले से करनी पड़ती है। आप चाहें तो रात में ही पालक को साफ़ करके काट कर धो कर रख सकते हैं ताकि आपका काम जो है आसान हो जाए। यहाँ पर हमने हरी मिर्चें ली थी दो से तीन और एक मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, तो उसे भी आ, कट करके डाल दिया। और ये हमारे पास हरा लहसुन है जिसे हमने एक साथ ही काट कर जो है स्टोर करके रख लिया है ताकि काम आसान हो जाए, तो वो भी डाल दिया है थोड़ा सा। और प्याज को हमें बहुत देर तक नहीं भूनना है, लेकिन इतनी इतना भूनना है कि उसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए। और यहाँ पर देखिए हमारी प्याज जो है पारदर्शी हो गई है, यानी हल्का सा उसका कलर चेंज हो गया है। और अब बारी है इसमें मसाले डालने की। कोई मसाला ऐसा नहीं डालने वाले हैं हम, सिर्फ हल्दी और नमक डाल रहे हैं। आपका अगर अंदाज़ा सही है तो ही आप इस पॉइंट पे नमक डालें, नहीं तो जब पालक गल जाती है उसके बाद आप नमक डालें, आ, क्योंकि पालक की सब्ज़ी ऐसी होती है जो गल जाती है, बहुत थोड़ी सी बचती है लास्ट में, तो नमक उस हिसाब से डालना चाहिए ताकि नमक ज़्यादा ना हो जाए। और यहाँ पर देखिए हमने पालक को ऐड कर दिया है और इसे अच्छी प्रकार से चला लेंगे। आप चाहें तो पालक में मेथी अगर हरी अच्छी मिल रही है तो वो भी मिक्स करके बना सकते हैं। पालक मेथी का जो साग बनता है वो भी बहुत टेस्टी लगता है। और पालक की सब्ज़ी हम लोग बहुत पसंद करते हैं, तो इसलिए यहाँ पर हम ये पालक की सब्ज़ी बना रहे हैं और लोहे की कढ़ाई में बना रहे हैं, तो इसका लाभ जो है बढ़ जाएगा। और यहाँ पर जो है हम टमाटर भी कट करके रख देंगे और दो बड़े पीस में, दो टुकड़ों में ही कट करके हमने रखा है ताकि बाद में उसका छिलका निकाल सकें। और अब हम बना रहे हैं एक सिंपल सी दाल। पालक की सब्ज़ी के साथ जो है सिंपल सी दाल झटपट बनने वाली, जिसमें अलग से कोई तड़का नहीं लगेगा, एक साथ ही इसमें हम तड़का लगाने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने घी डाला है और आप अपने टेस्ट के और जितना आप खाते हैं उसके हिसाब से घी और तेल का प्रयोग करें। यहाँ पर हमने जीरा डाला है और हींग थोड़ी सी डाली है और उसे अच्छी प्रकार से चला लेंगे ताकि जो है उसका कच्चापन निकल जाए। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे, देखिए हमने हरी मिर्च ली है, हरा लहसुन और टमाटर, बस।
इस दाल में हम प्याज का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, आप चाहें तो प्याज डाल सकते हैं। और ये देखिए हमारा एक एक तरह से कहिए सेमी सांभर बन के तैयार होगा ये, क्योंकि इसमें हम सांभर मसाला यूज़ करने वाले हैं एंड में। और ये बहुत टेस्टी लगती है सिंपल सी बनने वाली दाल। तो यहाँ पर टमाटर जो है अच्छी प्रकार से भुन रहे हैं। और ये देखिए, ये टमाटर बहुत छोटे साइज़ का लिया था हमने। ये हम जो लंच प्रिपेयर कर रहे हैं ये दो लोगों का है, तो हम उस हिसाब से सामान जो भी यूज़ कर रहे हैं उसकी मात्रा रख रहे हैं। और ये दाल ली है हमने, दाल को आधा घंटा पहले भिगो दिया था। आप कोशिश करें कि अगर आप कोई भी दाल बनाते हैं तो उसे भिगो कर ही बनाएं। और ये अपने ज़रूरत के हिसाब से जितना आपको ज़रूरी लगे आप पानी का इस्तेमाल करें। और यहाँ पर देखिए हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और अब इसमें हल्दी और नमक डाल देंगे और थोड़ा सा सांभर मसाला जो इस दाल के टेस्ट को बढ़ा देगा। और फिर आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपने आ, कुछ अच्छा नहीं खाया या चटपटा नहीं खाया या मसालेदार नहीं खाया। तो बहुत थोड़ा ही डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा यूज़ करना है। और ये जो है सांभर इस दाल का जो है स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिएगा, इस तरह से बनाने की कोशिश करिएगा। आपको अच्छी लगे तो COMMENT में हमें ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो आपके लिए अगर यूज़फुल है तो भी हमें COMMENT करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक भी करिएगा। तो यहाँ दाल को आ, प्रेशर लगा देते हैं हम ताकि ये जल्दी से पक जाए। और इधर हम अपनी सब्ज़ी को वापस से चेक करते हैं। तो ये देखिए टमाटर गल चुके हैं और ये दो टुकड़ों में काट कर अक्सर हम सब्ज़ी में इसी इसी तरह रख देते हैं और बाद में जो है इसका छिलका निकाल देते हैं, क्योंकि जो छिलका होता है उसका कोई यूज़ नहीं होता, उससे कुछ नहीं मिलता है, तो उसको निकाल ही देना चाहिए। और कभी-कभी ऐसा होता है कि गर्म होता है टमाटर तो हाथ भी जल जाता है, तो बहुत ध्यान से करिएगा आप लोग इस तरह से। और यहाँ पर देखिए हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी दिख रही है पालक की। तो उसे ढककर हम ऐसे ही पकाते रहेंगे। और एक साइड हम, हम चावल बना रहे हैं, क्योंकि दाल और पालक की सब्ज़ी के साथ हम चावल बनाने वाले हैं, रोटी नहीं बनाने वाले हैं। मंडे का जो हमारा टिफ़िन होगा बिल्कुल सिंपल और हल्का होगा। और यहाँ सब्ज़ी ऑलमोस्ट डन हो चुकी है, थोड़ा सा एक मिनट और पकाएंगे और इसके बाद हम अपना गैस बंद कर देंगे। और ये देखिए कितनी टेस्टी बनके तैयार हुई है ये दाल, ज़रूर ट्राई करिएगा। और जितना बहुत गाढ़ी भी नहीं बनी है, बहुत पतली भी नहीं बनी है, बहुत टेस्टी। और ये हमारा मंडे का टिफ़िन बनकर तैयार हो चुका है। उबले हुए चावल हैं, स्टीम राइस, पालक की सिंपल सी सब्ज़ी बट उतनी ही टेस्टी, और ये दाल और ये सैलेड है, मूली, खीरा और गाजर, नींबू लिया है हमने। और ये प्लेन दही है, इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है हमने। और ये है हरी चटनी, पुदीना धनिया की बनी हुई। और मीठे में अगर आप कुछ देना चाहते हैं तो जो भी पसंद हो आप दे सकते हैं। यहाँ पर हमने गुड़ रखा है। ये सिर्फ एक आइडिया है, आप अपने हिसाब से चीज़ें कर सकते हैं। और ये शाम को अगर भूख लगे तो खाने के लिए ये मखाने हैं जो हमने घी में भून कर इसमें काली मिर्च और काला नमक छिड़क दिया था ऊपर से। तो हमारा मंडे का टिफ़िन बनकर तैयार हो चुका है। बताइए आपको कैसा लगा, हमें कमेंट ज़रूर करिएगा। तो अब बारी है ट्यूसडे का टिफ़िन बनाने की, ट्यूसडे का टिफ़िन तैयार करने की। तो यहाँ पर देखिए हम एक चना और मूंग बनाने वाले हैं। काला चना और हरी मूंग साबुत, उसको हमने रात भर के लिए भिगो दिया था। और ये देखिए ये अच्छे से सोख हो चुकी है। तो इसकी एक सब्ज़ी कह लीजिए या दाल कह लीजिए, जो भी है, क्योंकि ये मूंग जो है और चना प्रोटीन का अच्छा सोर्स है, तो ज़रूर यूज़ करना चाहिए। और जब हम लंच के लिए खाना बनाते हैं, टिफ़िन के लिए खाना बनाते हैं, तो हमें उसमें सारी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि सारे जो पोषक तत्व हैं वो आ जाएं और एक टेस्टी और बैलेंस मील हम तैयार कर पाएँ। इसी बीच हमने थोड़ा सा तेल डाला था और जीरा हींग डालकर हरी मिर्च और एक छोटी सी प्याज और ये हरा लहसुन ये ऐड कर दे रहे हैं। आप कली वाले लहसुन का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो हमारे पास ये लहसुन पड़ा हुआ था तो हमने इसे यूज़ कर लिया है। और इसे बहुत ज़्यादा नहीं रोस्ट करना है, हल्का सा चला लेना है। तेल मसालों की मात्रा आप अपने हिसाब से तय कर सकते हैं कि आपको कितना डालना है। ये छोटा सा टमाटर लिया था हमने, वो भी डाल दिया है। और अब इसमें चना और मूंग डाल देंगे। आप इसमें लाल मिर्च का प्रयोग भी कर सकते हैं और जो भी मसाला आप प्रयोग करते हैं, सब्ज़ी मसाला या चना मसाला भी इसको बहुत टेस्टी बना देता है, तो आप चना मसाला भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। हल्दी, नमक डालकर बस इसे प्रेशर कुक करना है, बहुत ज़्यादा नहीं गला देना है। आ, दो सीटी लगानी है, दो तीन सीटी में यह अच्छे से कुक हो जाता है।
और यहाँ पर देखिए हल्दी डाल रहे हैं हम। आप अगर कोई भी खाना बनाते हैं, कोई भी चीज़ बनाते हैं तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, अपनी हेल्थ के हिसाब से और आपको कैसा अच्छा लगता है उस हिसाब से बनाएँ। ये जो वीडियो हमने तैयार किया है ये एक आइडिया है, इससे थोड़ा सा आसान हो जाएगा आपको अपना वीकली मील प्लान करने में कि किस तरह से आपको चीज़ें करनी चाहिए। वरना आपको जो पसंद है आप उस तरह से बना सकते हैं, वो चीज़ बना सकते हैं। यहाँ पर आप राजमा बना सकते हैं, छोले बना सकते हैं, वैरायटी ला सकते हैं, कभी-कभी चीज़ें कर सकते हैं। और रोज़ एक ही खाना खाकर हम बोर ना हो जाएं तो उसके लिए भी अच्छा है कि कुछ अलग-अलग चीज़ें बनती रहें। तो इस यहाँ पर हमने अपने हिसाब से जितना हमें ज़रूरत है पानी हमने डाल दिया है। और हमने कोई मसाला यूज़ नहीं किया है, जो हरी मिर्च का तीखापन है वही रहेगा इसमें। प्रेशर लगा दिया था। और अब यहाँ पर कढ़ाई गरम होने के लिए रख दी है। यहाँ हम बनाने वाले हैं एक सिंपल सी मिक्स वेज जो है, जिसमें पत्ता गोभी, मटर, शिमला मिर्च ये सब लिया है। गाजर का प्रयोग हमने नहीं किया है क्योंकि हमारे हस्बैंड जो है पकी हुई गाजर खाना पसंद नहीं करते हैं, उनको सैलड में गाजर अच्छी लगती है। तो यहाँ पर देखिए तड़के के लिए हमने जीरा, मेथी और राई का प्रयोग किया है। तड़के में ये चीज़ें ढेर सारी डालनी चाहिए, ये बहुत अच्छी होती हैं और सब्जियों का जो स्वाद होता है वो भी बढ़ जाता है। और ये देखिए हमारे जो जीरा, मेथी और राई हैं वो अच्छे से कुक हो रहे हैं। और अब बारी है सब्जियां ऐड करने की। तो सारी सब्जियां हमने एक साथ काट के रखी हुई हैं। ये देखिए इसमें हमने गाजर लिया था शायद, हाँ गाजर लिया है, इनको नहीं पसंद है लेकिन हम ज़बरदस्ती कभी-कभी बना देते हैं कि हाँ खाइए अच्छा लगेगा। तो अब हमारा तड़का डन हो चुका है और इसमें हम डालेंगे एक कटी हुई प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज जो है अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन हम लोग खाते हैं और इससे सब्ज़ी का टेस्ट भी बढ़ जाता है, तो वो भी ऐड कर सक, कर दिया है हमने। यहाँ आप चाहें तो अगर गाजर मटर पसंद है तो वो भी बना सकते हैं, पत्ता गोभी मटर है तो वो भी बना सकते हैं, मिक्स वेज पसंद है तो वो भी आप अपने हिसाब से भिंडी बना सकते हैं। जो भी सब्ज़ी आपको पसंद हो आप उस हिसाब से सब्ज़ी तैयार कर सकते हैं। और इंसान जो है आ, इतनी दौड़ भाग क्यों करता है? खाने के लिए ही ना, अपना पेट भरने के लिए। तो उसको, और आज के समय में तो और ज़रूरी है कि हम अच्छा खाएं, टेस्टी खाएं, लेकिन हेल्दी भी होना चाहिए थोड़ा। तो यहाँ पर देखिए हमने सारी सब्जियाँ डाल दी हैं एक साथ।
थोड़ा थोड़ा करके अगर आप सब्ज़ियाँ लेते हैं तो वो कई सब्ज़ियाँ होती हैं, वैरायटी होती है तो ज़्यादा हो जाती है, तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं करनी चाहिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो है अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स हो जाएं आपस में। और फिर जो है इसमें जो भी आपको ऐड करना है आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम हरा लहसुन ऐड कर रहे हैं। आप हमारे हर खाने में ये देखेंगे कि ये हरा लहसुन हमने ऐड किया है क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा पसंद है और जब मतलब फेब और मार्च तक तो मिलता ही है मार्केट में अच्छे से। और यहाँ पर हम डाल रहे हैं हल्दी। और हाँ, सब्ज़ियाँ जो हमने कट की थी उसी में हमने तीन हरी मिर्चें कट करके रख लिया था, डाल दिया था, जो तीखेपन का काम करेगी। और ये हमारी हल्दी भी इसमें डल गई है और इसमें अब थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे जितना हमारा टेस्ट है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करिएगा। और इसको फिर ढक कर अच्छी तरह से पकने देना है। तो इस तरह से बीच-बीच में चलाते हुए सब्ज़ी को अच्छी प्रकार से पकाना है और ध्यान ये देना कि बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है। और एक चीज़ और बताना चाहते हैं आप लोगों को कि ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है और ये हर अलग-अलग दिन पे ये वीडियो शूट हुआ है। जो रियल में हम जिस तरह से टिफ़िन तैयार करते हैं वो वीडियो है ये, तो इसमें कुछ चीज़ें मिस हो सकती हैं तो उसके लिए क्षमा कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो tiffin idea के लिए है, ना कि डिटेल में रेसिपी के लिए। लेकिन फिर भी हमने कोशिश की है कि जितनी जितनी चीज़ें हम बता सकते हैं उतनी बता पाएँ। तो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। और इसी बीच हमने सब्ज़ी में टमाटर ऐड कर दिया था और वापस से इसे ढक दिया है। और देखिए ऊपर से हम इसमें काली मिर्च डाल रहे हैं, काली मिर्च का पाउडर है। और हमारी सब्ज़ी जो है डन हो चुकी है। और यहाँ पर हमने टिफ़िन लगा दिया है। ये देखिए हमारी मिक्स वेज बन के तैयार है, चना मूंग भी तैयार हो गया है। और ये हमने रायता बनाया है आज, बूंदी का है, भुना पिसा जीरा डाला है इसमें और ब्लैक सॉल्ट। और ये रोटी है और ये सैलड के लिए गाजर है और नींबू, और ये हरी चटनी है। और मीठे में अगेन हमने गुड़ रखा है, आप अपने हिसाब से जो भी मीठा आपको पसंद हो आप रख सकते हैं। तो इस तरह से। और ये देखिए इवनिंग स्नैक के लिए हमने मूंगफली और चना लिया है, रोस्टेड है ये, तो ये रख दिया।
और अब बारी है वेनसडे का टिफ़िन तैयार करने की। तो यहाँ पर हम बना रहे हैं मटर पनीर, बहुत सिंपल तरीके से, लेकिन बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ हमने तेल डाल दिया था, तेल गरम हो गया है तो पनीर को थोड़ा सा फ्राई करेंगे। आप बिना फ्राई किए हुए भी प्रयोग कर सकते हैं, हम लोगों को फ्राई किया हुआ पसंद है इसलिए हमने ऐसा रखा है। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई करने से थोड़ा कड़क हो जाता है पनीर। तो यहाँ पर जितना हमें ज़रूरत है उतना इसको बस कलर चेंज होने तक पका लेंगे और उसके बाद इसे निकाल लेंगे। और इस मटर पनीर को बनाने के लिए हमने एक मसाला तैयार किया है, बहुत ही क्विक वाला मसाला है, जिसमें सारी चीज़ों को एक साथ पीस लिया है, यानी टमाटर, लहसुन, थोड़ा सा अदरक, प्याज और कुछ खड़े मसाले जैसे कि जीरा, बड़ी इलायची, लौंग, छोटी इलायची और थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा। बहुत ज़्यादा मसालों का प्रयोग हम लोग नहीं करते हैं, लेकिन जब मटर पनीर ऐसा कुछ बनता है तो फिर ग्रेवी उसमें चाहिए होती है तो टमाटर, प्याज और थोड़ा मसाला डालना पड़ता है। और पनीर हमारा तल गया है, इसके बाद इसमें तेज पत्ता डाला है हमने, थोड़ी सी हींग डाली है। अगर आप हींग नहीं खाते हैं, नहीं पसंद करते हैं तो आप मत डालिएगा। और बस इसे ज़्यादा देर तक नहीं पकाना, नहीं तो हींग का जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। और ये हमारा मसाला देखिए, जो जो चीज़ें बताई हमने, टमाटर, प्याज वगैरह सब कुछ एक साथ पीस कर तेल में हम डाल देंगे। और मटर ली है हमने, मटर जो है नॉर्मल मटर है, फ्रोज़न नहीं है, तो उसे भी हम इस मसाले के साथ ही पकाने वाले हैं, यानी अलग से नहीं पकाने वाले हैं, मसाले के साथ ही। जिस जैसे जैसे मसाला भुनेगा मटर भी वैसे ही पकेगी। तो मटर को भी डाल देंगे और मसाले के साथ थोड़ा पानी भी डालेंगे ताकि जो मसाला है वो जले ना और अच्छी तरह से पक जाए।
इस तरह से देखिए हमने मटर और मसाला जो है दोनों ऐड कर दिया। थोड़ा सा पानी ऐड कर रहे हैं और और इसमें बीच में हमने हल्दी, नमक और थोड़ा लाल मिर्च डाली थी अपने टेस्ट के हिसाब से। थोड़ा सा चटपटा बनाना है तो आप उस हिसाब से मिर्च का प्रयोग करिएगा। और बस इसे ढक कर पकने देंगे मीडियम हीट पे ताकि जो है मटर अच्छे से गल जाए। तो चलिए चेक करते हैं मटर का क्या हाल है। और यहाँ पर हमारी जो मटर है वो अच्छे से पक रही है और ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। तो एक बार अच्छे से इसको चला देंगे और फिर से ढक देंगे। अब देखिए, अब इसका रंग देखिए आप, जो ऑयल है वो सेपरेट हो चुका है और मटर अच्छे से पक चुकी है। और इस पॉइंट पे अब पनीर ऐड करेंगे ताकि पनीर भी जो है वो मसालों का जो टेस्ट है अपने अंदर ले ले। और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि पनीर, मटर और मसाले आपस में मिलजुल कर हमें एक अच्छा स्वाद दें। और थोड़ा सा पानी ऐड किया है। और यहाँ पर हमारी पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालकर इसको कंप्लीट किया है। तो चलिए वेनसडे का टिफ़िन तैयार करते हैं। और ये देखिए, पनीर की सब्ज़ी के साथ हमने रोटियाँ बनाई थी। और ये है हमारी यमी मटर पनीर। और ये है बूंदी का रायता। आप रायता चेंज कर सकते हैं, आप खीरे का रायता बना सकते हैं, लौकी का बना सकते हैं। और ये है हमारा सैलेड। आज सैलेड के लिए खीरा बीट रूट और गाजर लिया है हमने। और ये है हरी चटनी। और यहाँ पर हमने मीठे में अगेन गुड़ लिया है।
और इवनिंग स्नैक के लिए हमने थोड़े ड्राई फ्रूट रख दिए हैं, इनको रोस्ट नहीं किया है, ऐसे ही रख लिया है। तो हमारा वेनसडे का टिफ़िन बनकर तैयार है। आप भी वीडियो को लाइक करिए और अपने कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो अब है थर्सडे और यहाँ पर हम थर्सडे का टिफ़िन बनाने की तैयारी कर रहे हैं। और अगर आप चाहें तो कुछ तैयारी जो है रात में करके रख सकते हैं, जैसे सब्ज़ियाँ वगैरह धो कर रख लिया आ, या कुछ भिगोना है तो वो भिगो दिया, कोई चीज़ साफ़ करके रखनी है, मटर है तो उसको छील कर रख सकते हैं, पालक है तो उसको साफ़ करके रख सकते हैं, तो कुछ ऐसा चीज़ें हम कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आ, मसाले लिए थे, जीरा, बड़ी इलायची और पिसा हुआ धनिया था, थो, थोड़ी काली मिर्च थी और लौंग थी और एक प्याज और टमाटर। इन सारी चीज़ों को हमें पीसना है और इसमें हम फिर से हरा लहसुन का प्रयोग कर रहे हैं। अगर आपके पास हरा लहसुन नहीं है तो आप लहसुन की कलियाँ भी डाल सकते हैं। और ये एक सिंपल सा लेकिन बहुत ही टेस्टी मसाला बनके तैयार होता है। और इस मसाले से हम बनाने वाले हैं छोले, जो कि हमने रात को भिगो दिए थे। तो वीक में एक दो दिन ऐसा आप ट्राई करिए कि कुछ भिगोया हुआ आप बनाएं, ताकि आपको सोचना ना पड़े कि अगर आपके पास कोई सब्ज़ी नहीं है तो जैसे काले चने बना दिए, उनका चना मसाला, छोले बना लिए आ, या फिर राजमा बना लिया। तो इस तरह की कुछ चीज़ें हैं जो आप भिगो कर बना सकते हैं। लोबिया है, तो ये सारे जो दालें होती हैं ये सब प्रोटीन का अच्छा सोर्स होती हैं और हमारा जो टमी होता है वो भी फिल हो जाता है अच्छे से, क्योंकि खाना सिर्फ पेट भरने के लिए नहीं होता है, आपको संतुष्ट करने के लिए भी होता है, ताकि आपका मन अच्छा रहे। और यहाँ पर हमने ऑयल लिया था वो डाल दिया है और थोड़ी हींग डाल दी थी और जो हमने मसाला तैयार किया है वो डाल दिया है। आ, ये छोले जो हैं दो लोगों के हिसाब से हम बना रहे हैं, तो उस हिसाब से हमने सारी चीज़ों की मात्रा रखी है। आप अपनी फैमिली के हिसाब से चीज़ें ले सकते हैं जो भी आपको बनाना हो। और ऊपर से इसमें हल्दी डाल रहे हैं और नमक डाल रहे हैं। छोले जो बॉयल किए हैं हमने उसमें भी बॉयल करते समय नमक और थोड़ी सी हल्दी डाली थी। और ये लाल मिर्च डाल रहे हैं क्योंकि छोले में हरी मिर्च का स्वाद जो है उतना अच्छा नहीं आता है, तो हम लोग लाल मिर्च डालते हैं। अब इनको अच्छे से भूनना है तो ढककर हम इन्हें अच्छे से पकाएंगे जब तक कि इसमें से तेल अलग ना हो जाए। तो इसमें हमने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है।
तो जब तक हमारे मसाले पक रहे हैं, यहाँ हम एक क्विक गोभी फ्राई बनाएंगे। हमने थोड़ी सी गोभी ली थी, उसको गर्म पानी में ब्लांच कर लिया था। ब्लांच क्या, एक बॉयल ला दिया था नमक डालकर, और यहाँ तेल डाला है हमने और राई डाला है, जीरा नहीं डाला है, राई डाला है, और ब्लांच की हुई गोभी डाल दी है। और इधर हम अपने छोले को भी चेक कर लेते हैं। और यहाँ पर ये देखिए हमारा जो मसाला है छोले का, देखिए इस तरह से पूरा ऑयल जो है सेपरेट हो गया है। और अब बारी है मसाले में छोले को ऐड करने की, जो कि बॉयल करके पहले ही हमने रख लिए थे। तो ये देखिए इसमें हल्दी नमक डालकर हमने बॉयल किया था। तो यहाँ पर छोले ऐड कर देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए और पकने देंगे, ताकि जो है मसाले चने में अच्छे से रच बस जाएं, टेस्ट उनका बढ़ जाए। और उधर हमारी गोभी अपने आप पक रही है, तो इसको ढक देंगे। और चलिए गोभी चेक करते हैं। देखिए गोभी जैसे चाहिए हमें बिल्कुल वैसी ही बन रही है। हल्का हल्का सा आ, जो है उस पर क्रस्ट आ चुका है। और इसमें हमें कोई मिर्च कोई मसाला नहीं डालना है, बस इसमें हल्दी डाल रहे हैं हम और थोड़ा सा नमक डालेंगे और काली मिर्च डालेंगे। इस तरह से बना के देखिएगा। आ, कोई मसाले वाली डिश अगर आप, ये देखिए काली मिर्च है, कोई भी मसाले वाली सब्ज़ी के साथ ये सिंपल सी गोभी फ्राई बहुत अच्छी लगती है। आप ट्राई ज़रूर करिएगा। तो इस तरह से ये देखिए इसको चला दिया है और बहुत गलाना नहीं है इसको, इतना पकाना है कि मतलब इसमें क्रंच रहे, ये गले ना, तो ध्यान देना होगा, बीच-बीच में इसको चलाते रहना होगा ताकि जैसा रिज़ल्ट आपको चाहिए वैसा मिल जाए।
और ये देखिए, गोभी जो है पूरी तरह से तैयार हो चुकी है और कहीं से भी ये गली हुई नहीं लग रही है और हर एक जो पीस है उसका वो अलग-अलग है। इधर जो है गोभी डन हो चुकी है और अब चलिए हम अपने छोले चेक करते हैं। छोले भी हो चुके हैं और हरी धनिया डालकर इसे कंप्लीट करेंगे। तो चलिए अब थर्सडे का टिफ़िन जो है अरेंज करते हैं। और ये देखिए छोले, और छोले के साथ हमने राइस बनाया है, रोटी नहीं बनाई है। तो छोले, राइस, स्टीम राइस लिया है हमने और ये गोभी फ्राई और यहाँ पर सैलेड है जिसमें खीरा, चुकंदर लिया है हमने। आप अपने हिसाब से मूली वगैरह, प्याज वगैरह ले सकते हैं। और यहाँ पर बूंदी का रायता बनाया है हमने, और जिसमें बहुत सिंपल बनाया है, तो भुना पिसा हुआ जीरा और ब्लैक सॉल्ट डाला है। और ये हरी चटनी, हाँ, और मीठे में गुड़ लिया है। और इवनिंग स्नैक के लिए ये इसको ममरा कहते हैं, गुजरात में ममरा है और मूंगफली रोस्टेड है, मुरमुरा भी कहते हैं, कुछ लोग लाई भी कहते हैं, तो ये लिया है हमने। तो इस तरह से आप अपने हिसाब से चीज़ें रख सकते हैं जैसी आपको पसंद है। तो चलिए यहाँ पर हम फ्राइडे का टिफ़िन बना रहे हैं। आगे आप लोग वीडियो देखते रहिए बिना स्किप किए और हमें सपोर्ट करते रहिए, हमारे वीडियो को लाइक करते रहिए। तो ये एक बेसिक सा तड़का डाला है हमने जीरा, मेथी और राई का, और उसमें प्याज डाल दिया है। एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था और थोड़े हरे प्याज भी आपको दिख रहे होंगे उसमें। और अभी हमने अदरक लहसुन कटा हुआ डाला है और ये आलू डाल दिया था और मटर। तो सारी चीज़ें लगभग एक साथ ही डाल दी हमने। प्याज को बहुत ज़्यादा भून कर नहीं डाला है, ज़रा सा चलाया था और डाल दिया था और ढक कर उसे पकने के लिए रख दिया है, हल्दी और नमक डालकर हमने। और जो गोभी हम इसमें यूज़ करने वाले हैं वो फिफ्टी परसेंट पक चुकी है, क्योंकि हमने आ, उसे नमक डालकर उबाल लिया था तो वो पकी हुई है। और देखिए वो पीसेस भी बड़े दिख रहे हैं आपको, क्योंकि बिल्कुल गली हुई जो गोभी होती है वो पसंद नहीं है हम लोगों को सब्ज़ी में, तो इसलिए। और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। आलू थोड़े पक जाएं फिर आप गोभी ऐड करिए, अगर आप गोभी को गर्म पानी में उबाल रहे हैं तो, नहीं तो फिर एक साथ आप आलू गोभी दोनों डाल सकते हैं। और ये देखिए टमाटर, ये टमाटर इस तरह से <laughs> रखने का मतलब ये है कि वो जो छिलके हैं वो हमें निकाल लेने हैं, क्योंकि जो छिलके होते हैं उनमें कोई भी विटामिन, कोई भी प्रोटीन नहीं होता है। तो और ये देखिए उसमें हम हरी मिर्च कट करके डाल रहे हैं। ज़्यादातर सब्जियों में हम लोग हरी मिर्च डालते हैं। अगर कोई ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाते हैं, जैसे छोले है, मटर पनीर है, तो उसमें हम सूखी लाल मिर्च का प्रयोग करते हैं। और ये देखिए, अभी भी थोड़े कड़क दिख रहे हैं टमाटर, तो अभी नहीं निकलेंगे छिलके, तो बाद में उन्हें निकालते हैं। और देखिए यहाँ पर हमारी सब्ज़ी हो चुकी है और टमाटर को अच्छे से हम दबा दबा देंगे ताकि जो अच्छे से घुल जाए सब्ज़ी में। और सब्ज़ी हो चुकी है हमारी और ऊपर से हरा धनिया डालकर इसे कंप्लीट कर देंगे। तो देखिए हमारा फ्राइडे का टिफ़िन तैयार हो चुका है, जो कि बहुत ही सिंपल है। सब्ज़ी रोटी, आलू गोभी की सब्ज़ी जो हमने बनाई थी वो है, रोटी है जिसमें घी लगा दिया था, और सैलड के लिए सिर्फ खीरा है, और ये प्लेन दही है, इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है। तो इस तरह से हमारा जो फ्राइडे का टिफ़िन है वो बनकर तैयार हो गया है। और ये हमने हरी चटनी दे दी है। हरी चटनी बहुत अच्छी होती है, खाने के टेस्ट को तो बढ़ाती ही बढ़ाती है, आपकी बॉडी को भी पूरी तरह से क्लीन करती है। धनिया हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है, तो हरी चटनी डेली खानी चाहिए। और ये जो आपने अभी देखा ये इवनिंग स्नैक के लिए है, भुने चने थे और इसमें थोड़ी सी पीनट, और ये गुड़ लिया है हमने। और इस तरह से फ्राइडे का हमारा सिंपल सा टिफ़िन बनकर तैयार हो गया है। आप सब्ज़ी अपने हिसाब से चेंज करके बना सकते हैं। तो ये रहा हमारा फ्राइडे का टिफ़िन। तो चलिए अब बनाते हैं लास्ट डे यानी सैटरडे का टिफ़िन। और यहाँ पर हम एक बिल्कुल बेसिक सा पुलाव बनाने वाले हैं। आप चाहें तो वेजिटेबल खिचड़ी भी बना सकते हैं। सैटरडे का जो टिफ़िन है वो कोशिश करें हल्का ही रहे। ये देखिए हमने बड़ी इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग डाला है और हरी प्याज डाली है। आपके पास हरी प्याज ना हो तो आप सिंपल प्याज भी ले सकते हैं। और ये हरा लहसुन था वो हमने डाला है। आ, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना है। और ये सब्जियां कुछ थी हमारे पास कटी हुई, गोभी, बीन्स, गाजर, मटर, तो वो डाल दिया है और हरी मिर्च डाल दी है। और इसको जो है चलाते हुए पका लेंगे। और ये बहुत ही सिंपल सा पुलाव है। इसमें आ, मसाले के लिए हम पाव भाजी मसाला यूज़ करेंगे। पाव भाजी मसाला जो है वो पुलाव के टेस्ट को बढ़ा देता है।
तो इसलिए ये मसाला ऐड कर देंगे ज़रा सा सब्जियों को भूनने के बाद। ये डाल दिया है हमने। आपको जैसा पुलाव पसंद हो या जिस तरह का पसंद हो आप बना सकते हैं। और यहाँ पर नमक ऐड कर, तो नमक ऐड कर दिया है अब हमने। आप जब भी अपनी टिफ़िन तैयार करें या अपने हस्बैंड की टिफ़िन तैयार करें तो ये कोशिश करें कि एक वीक का जो आपका मील प्लान हो उसमें सारी चीज़ें आ जाएं, क्योंकि हमारे शरीर के लिए सब कुछ आवश्यक है। और यहाँ पर देखिए हमने थोड़ी सी हल्दी ऐड की है। और शरीर के लिए सब कुछ आवश्यक है, दाल, चावल, कई तरह की सब्जियाँ। ऐसा नहीं कि एक ही तरह की सब्ज़ी आप खाते रहें तो अच्छा हो, कई तरह की सब्जियाँ होनी चाहिए, वैरायटी होनी चाहिए ताकि खाने में भी अच्छा लगे और शरीर के लिए हेल्दी भी हो। तो देखिए हमने जो चावल जो है तीस मिनट पहले धोकर रख दिया था ताकि थोड़ा भीग जाए, तो उससे चावल अच्छे बनते हैं। और यहाँ पर हम अपने हिसाब से पानी ऐड कर देंगे। ये जो पुलाव है ये बहुत खिला खिला तो नहीं बनता है क्योंकि इसमें ढेर सारी सब्जियाँ पड़ी होती हैं, लेकिन हाँ टेस्टी बहुत लगता है ये खाने में और संतुष्टि देता है। आपका खाना सेटिस्फाइंग होना चाहिए ताकि आपका मन जो है बेचैन न रहे कि कुछ खाना चाहिए, कुछ खाना चाहिए ऐसे। तो यहाँ पर देखिए हमारा पुलाव टेस्टी वाला बनकर तैयार है। और ऊपर जो आपको कुछ अनचाही मसाले दिख रहे हैं, अनचाहे मसाले, उनकी ज़रूरत अब ख़त्म हो चुकी है, तो उनको ऊपर से हम निकाल लेंगे ताकि वो खाते समय मुंह में ना आए। तो उससे क्या होता है कि टेस्ट बिगड़ जाता है, तो उसको हम निकाल कर अलग कर देंगे। जैसे तेज़ पत्ता वगैरह है तो उसको भी निकाल देंगे, हटा देंगे ताकि जो है खाते वक्त कोई डिस्टरबेंस ना हो। और अब इसे हम अच्छे से चला लेंगे। इतनी सारी सब्जियां डालने के बाद भी देखिए पुलाव बहुत अच्छा बना है। और हमने बोला था कि खिला खिला नहीं बनेगा, लेकिन ये लगभग खिला खिला बना है। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो सब्जियां ऊपर आ गई हैं वो सारे चावलों में अच्छे से मिक्स हो जाएं। और ये देखिए गोभी कितनी खड़ी खड़ी। तो अब चलिए टिफ़िन तैयार करते हैं। तो ये है हमारा ढेर सारी सब्जियों वाला पुलाव और ये है सैलेड जिसमें खीरा, गाजर और बीट रूट है। और ये है बूंदी का रायता पुदीने के साथ। और ये ड्राई फ्रूट है इवनिंग स्नैक के लिए। एक्चुअली इवनिंग स्नैक के लिए आज एक और चीज़ है, वो दिखाएंगे आपको। यहाँ पर ग्रीन चटनी ली है हमने और ये मीठे में अगेन गुड़ लिया है। तो ड्राई फ्रूट तो आप कभी भी खा सकते हैं, ड्राई फ्रूट का एक डब्बा होना ही चाहिए आपके बैग में। और ये देखिए हमने पोहा लिया है जिसे ज़रा सा तेल डालकर रोस्ट कर लिया था, और मूंगफली, पोहा और मूंगफली का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है तो वो भी रख लिया है। तो इस तरह से हमारा सैटरडे का टिफ़िन बनकर तैयार हो गया है, जो बहुत ही सिंपल है लेकिन उतना ही टेस्टी भी। तो आप भी इसे देखिए और बनाइए।
आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो के लिए हमने छः दिन मेहनत की है, यानी सुबह में खाना बनाना तो इजी है हमारे लिए, लेकिन उस खाने का वीडियो बनाना थोड़ा सा मुश्किल था, लेकिन फिर भी हमने कर लिया। और तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, अपने फैमिली दोस्तों तक पहुंचाइएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा सकें। तो अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, यानी आप हमें पहली बार देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, ताकि हमारे वीडियोस आप तक जल्दी पहुंच जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सब रखें अपना ढेर सारा ख्याल। Thank you so much.